हेलो दोस्तों, Triveni's Paakshala में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाएंगे sabudana ki khichdi, जो अक्सर हम व्रत उपवास में बनाते हैं। दोस्तों, खिचड़ी तो वैसे सभी बना लेते हैं, लेकिन अक्सर खिचड़ी चिपकी चिपकी बन जाती है या उतनी परफेक्ट नहीं बनती जैसी हमें चाहिए। आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगी जिससे हमेशा ही आपके घर में sabudana ki khichdi खिली खिली बनेगी और जब भी आप इसे बनाएंगे सभी तारीफ़ करेंगे। अगर आपको मेरी बात पे यकीन ना हो तो पूरी रेसिपी देखिए।
तो खिचड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिए हैं साबूदाने हैं। घर की कोई भी कटोरी का नाप सेट कर ले और उसी से नाप ले लें। तो वज़न से देखते हैं तो 200 ग्राम साबूदाने हैं। दोस्तों, साबूदाने की कई बार चीज़ें जब हम बनाते हैं तो बढ़िया नहीं बन पाती है। उसकी एक वजह यह भी है कि साबूदाने अच्छी क्वालिटी के नहीं होते हैं। तो हमेशा अच्छी क्वालिटी के साबूदाने खरीदें, क्योंकि साबूदाने अच्छे होंगे तभी उनसे बनने वाली चीज़ें भी अच्छी बनेगी। अब इन साबूदानों को हम एक बड़े बर्तन में डालकर दो से तीन बार साफ़ पानी से धो लेंगे। कम से कम दो बार तो धोइए ही धोइए और कोशिश करें कि तीन बार धो लें। अब तीन बार जब मैंने इन्हें धो लिया है तो इसमें डालेंगे पानी। पानी हमें कितना डालना है इस बात को भी लेकर हमेशा डाउट रहता है। तो पानी आपको बिल्कुल आधा लेना है, यानी कि एक कटोरी साबूदाना है तो आधी कटोरी पानी ले लें। ज़रूरत लगे तो एक दो टेबलस्पून पानी और डाल सकते हैं, उससे ज़्यादा पानी आप इसमें नहीं डालें, नहीं तो ये ज़्यादा गल जाएंगे। तो फिलहाल इसमें आधी कटोरी पानी डाल दिया है और इसे ढक्कन लगाकर हम छोड़ देंगे तीन से चार घंटों के लिए, ताकि ये फूल जाए। लेकिन इसे हम ऐसे ही नहीं छोड़ेंगे, इसे फ्रिज में रखेंगे। इस प्रक्रिया को करने से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है, क्योंकि इससे जो खिचड़ी का टेक्सचर है बहुत ही खिला खिला बनता है। क्योंकि हम जब इसे फ्रिज में रखते हैं तो फ्रिज में एक ड्राइनेस सी हमेशा बनी रहती है, जिसकी वजह से साबूदाने ओवर सोक्ड नहीं होते हैं। तो ये देखिए, पूरे चार घंटे बाद जब आप इसे इस तरीके से चेक करेंगे ना तो ये फूले हुए भी लगेंगे और साथ ही में जब आप इन्हें मैश करेंगे ना तो अच्छे से मैश भी हो जाएंगे और इनमें थोड़ी सी कसर भी बाकी लगेगी। बस ये कसर जब हम आगे जाकर खिचड़ी बनाते हैं ना तब पूरी भी हो जाती है और साबूदाने जो है ओवर कुक नहीं होते हैं, और ओवर कुक नहीं होते हैं तो वो स्टिकी नहीं होते हैं। इस प्रक्रिया को करने से आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। अब इन साबूदानों में डाल देंगे हम आधी कटोरी भुनी हुई मूंगफली का दरदरा किया हुआ पाउडर। आप चाहें तो महीन पाउडर भी कर सकते हैं। साथ ही में आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स और नमक स्वाद अनुसार डाल दें। और दोस्तों, इनमें से अगर आप कोई चीज़ व्रत में नहीं खाते हो तो उसे स्किप कर दें, क्योंकि व्रत उपवास को लेकर सबकी अलग-अलग मान्यताएं होती हैं। अब हम इसमें ये हरा धनिया डालकर बढ़िया तरीके से इसे मिक्स करके इसे साइड में रख लेंगे। अब एक कढ़ाई को गैस पर चढ़ा दें। इसमें डालिए कम से कम पाँच टेबलस्पून तेल, चाहे तो घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तेल गर्म होते ही थोड़ी सी मूंगफली डालकर गुलाबी होने तक भून लेंगे। आंच को मीडियम रखें, तेज़ आंच पर मूंगफली को नहीं भूनें। जब ये अच्छे से गुलाबी हो जाए तो इसे निकाल लीजिए और उसी गरम तेल में डाल देंगे हम आधी छोटी चम्मच जीरा और साथ ही में दो उबले हुए मीडियम साइज़ के आलू को इस तरीके से चौकोर काट कर। दोस्तों, आप चाहें तो कच्चे आलू भी डाल सकते हैं, बस उसको थोड़ी ज़्यादा देर तक पकाइए जिससे वो अच्छे से पक जाएं। फिलहाल इन्हें हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। साथ ही साथ में थोड़े से कड़ी पत्ता डालेंगे और आलू को उबालते वक्त ही मैंने थोड़ा नमक डाल दिया था, जिससे आलू थोड़े से नमकीन हो जाए, फीके नहीं लगें। अगर आप भूल गए हों तो इस दौरान थोड़ा नमक भी डाल सकते हैं।
और अब इसमें तीखेपन के लिए दो से तीन हरी मिर्च और आधा इंच अदरक का टुकड़ा कूट कर डालकर इसे दो तीन मिनट क्रिस्पी होने तक पका लेंगे आलूओं को। उसके बाद इसमें डाल देंगे हम ये साबूदाने। तो ये देखिए, बढ़िया से पूरे साबूदाने को इसमें डाल दीजिए और आँच इस वक्त मीडियम है और अच्छे से आपको इसे मिक्स करना है। अब आप देखेंगे कि कितने खिले खिले से ये साबूदाने लग रहे हैं और लास्ट तक भी इनका टेक्सचर ऐसा ही रहेगा। अब इसमें जो मूंगफली थी वो भी साथ साथ में डाल देंगे जिससे वो भी अच्छे से मिक्स हो जाए और उसके ऊपर भी नमक वगैरह की कोटिंग अच्छे से लग जाए। तो ये देखिए अब अच्छे से आप मिक्स कीजिए। दोस्तों, कई बार क्या होता है ना कि साबूदाने पूरे ही गला कर फिर खिचड़ी बना देते हैं तो उससे साबूदाने जो है ओवर कुक हो जाते हैं और आपस में चिपक जाते हैं। कई सारी मिस्टेक्स कर देते हैं एक सिंपल सी खिचड़ी में और फिर रिज़ल्ट बढ़िया नहीं मिलता। तो इन्हें अब हम ढककर मीडियम आंच पर ही दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। डेढ़ से दो मिनट काफ़ी है। तो ये देखिए, दो मिनट बाद ढक्कन उठाकर एक बार इसे चेक कर लीजिए कितने परफेक्ट ये साबूदाने बने हैं। बस ऐसी ही तो खिली खिली खिचड़ी हमें चाहिए। ये देखिए, एक भी दाना आपस में चिपका हुआ नहीं। और दोस्तों, इनमें जो कसर थी ना, वो पूरी कंप्लीट हो गई है। ये पक चुके हैं, साबूदाना पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं। आप देखिए कितना बढ़िया टेक्सचर है। तेल की मात्रा भी एकदम परफेक्ट है, ना कम ना ज़्यादा। और इसमें मैंने थोड़े से अनार के दाने ऑप्शनल हैं, हो तो डाल दें, नहीं हो तो कोई दिक्कत नहीं। मेरे पास में भी रोज़ रोज़ नहीं रहते थे इसलिए डाल दिए। तो बढ़िया तरीके से इस खिचड़ी को मिक्स करके गैस को हमने बंद कर दिया है। और अब आप देखिए कितना परफेक्ट इसका टेक्सचर है। एक एक दाना जो है खिला हुआ है, हाथ लगाते ही साबूदाने जो है लुढ़क रहे और तेल की मात्रा भी आप देख सकते हैं कि एकदम परफेक्ट है, क्योंकि साबूदाना खिचड़ी में न तो ज़्यादा तेल अच्छा लगता है ना ही कम तेल अच्छा लगता है। तो हर चीज़ का प्रमाण एकदम परफेक्ट होगा तो ही खिचड़ी बढ़िया बनेगी, नहीं तो ये खिचड़ी जो है ना कई बार ऐसी बनती है कि उसे ख़त्म करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन टेस्टी बनेगी ना दोस्तों तो बचेगी ही नहीं, हर कोई इसे खाना चाहेगा। अब व्रत हो या ना हो, ऐसी चीज़ें देखकर तो सभी का मन हो जाता है। तो बढ़िया ज़्यादा मात्रा में बनाइए ताकि जिनके व्रत नहीं हो वो भी इसे खाकर मज़ा ले सके। और ये खिचड़ी ठंडी भी हो जाएगी ना तो इसका टेक्सचर ऐसे ही रहेगा और आप इसे रीहीट करेंगे तब भी इसका टेक्सचर वही का वही रहेगा। तो है ना दोस्तों, बहुत ही परफेक्ट रेसिपी। तो मुझे पूरी उम्मीद है दोस्तों कि मेरे बताए ये छोटे छोटे टिप्स आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे और ये रेसिपी भी आपको पसंद आई होगी। तो आप भी इस रेसिपी को बनाएं और अपने और अपने परिवार के साथ व्रत उपवास में इसका आनंद लें।
दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन को दबा दें, साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप सबसे पहले देख सकें। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो ढेर सारा लाइक करें, अगर नहीं पसंद आई हो तो डिसलाइक करें। अपने एक्सपीरियंस हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो जल्दी ही मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए खाओ पियो और स्वस्थ रहो।